Welcome to my channel Foodship. आज की रेसिपी है राइस फिंगर्स। बहुत ही टेस्टी, बहुत ही क्रंची रेसिपी है। उम्मीद है आपको ये स्नैक्स रेसिपी ज़रूर पसंद आएगी। तो आइए देखते हैं इसे कैसे बनाते हैं। रेसिपी पसंद आए तो इसे लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो आइए बनाते हैं इसे। इसे बनाने के लिए सबसे पहले एक पैन में एक लीटर के करीब पानी गर्म करें। अब इसमें नमक, हल्दी पाउडर, बारीक कटा हुआ हरा मिर्च डालें, लाल मिर्च पाउडर, बारीक कटा हुआ लहसुन डाल दें, एक चम्मच नींबू का रस डाल दें और इसे अच्छी तरह मिक्स कर लें। अच्छी तरह मिक्स करने के बाद इसमें एक कप चावल का आटा, आधा कप सूजी डाल दें। अब इसे लगातार चलाते हुए करीब तीन से चार मिनट तक इसे अच्छी तरह सूखा कर लें। तीन से चार मिनट बाद यह इस तरीके का हो जाएगा। अब गैस का फ्लेम बंद कर दें। अब इसे कवर करें और पाँच मिनट के लिए इसे ऐसे ही छोड़ दें। पाँच मिनट हो चुके हैं। अब ये भी हल्का ठंडा हो चुका है तो इसे किसी बोल में निकाल लें। अब इसमें बारीक कटा हुआ प्याज डाल दें, बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल दें, दो से तीन चम्मच बेसन डालें और इसे अच्छी तरह मिक्स कर लें। अब इसके ऊपर थोड़ा सा ऑयल या घी लगाएँ और इसे अच्छी तरह चिकना कर लें। देखिए हमारा डो अच्छी तरह तैयार हो चुका है। अब हाथ पर अच्छी तरह ऑयल लगाएँ और छोटे-छोटे लोई इस तरीके से लें और इसे पहले अच्छी तरह चिकना कर लें। अब इसे इस तरीके से रोल करेंगे और फिंगर्स को काटने के लिए इस तरीके से पहले एक बार लंबा रोल बनाएँ। अब इसे किसी चाकू की सहायता से या किसी कटर से आप इसे कट कर लें। आप इसे लंबा या छोटा जैसा मर्जी काट सकते हैं। देखिए मैंने सारे फिंगर्स इस तरीके से तैयार कर लिए हैं। आप इसे अभी तुरंत फ्राई कर सकते हैं या आप इसे एक हफ्ते के लिए फ्रीजर में भी रख सकते हैं और जब मर्जी आप इसे फ्राई कर सकते हैं। तो अभी इसे फ्राई कर लेते हैं। तो फ्राई करने के लिए ऑयल जो है एकदम गर्म होना चाहिए और इसे हाई फ्लेम पर ही फ्राई करें। थोड़ी देर बाद इसे थोड़ी-थोड़ी देर पर इसे चलाते रहें और अच्छी तरह फ्राई कर लें। देखिए अब ये अच्छी तरह फ्राई हो चुका है तो इसे किसी पेपर नैपकिन पर बाहर निकाल लें और मनपसंद चटनी के साथ इसे चाय के साथ सर्व करें। देखने में भी ये बहुत अच्छा लगता है और खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी। उम्मीद है आप लोगों को रेसिपी ज़रूर पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.